Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे टमाटर के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। मधुमेह, इसके लिए टमाटर बहुत ही लाभदायक है। टमाटर की खटाई शरीर में शर्करा की मात्रा घटाती है, मूत्र में शक्कर जाना धीरे धीरे कम हो जाता है। लाइकोपिन लाल पीले रंग के फलों व सब्जियों में पाया जाता है। टमाटर में लाइकोपिन भरपूर मात्रा में मिलता है। लाइकोपिन फ्री रेडिकल्स को समाप्त कर देता है। लाइकोपिन बहुत ही शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है जो विटामिन सी से ज़्यादा प्रभाव वाला होता है। टमाटर बड़ी आंत को ताकत देता है, आंखों के घाव दूर करता है एवं पाचन शक्ति ठीक करता है। टमाटर का निरंतर सेवन करने से कब्ज नहीं होती। टमाटर में तांबे की अधिकता होती है जो रक्त में स्थित लाल कणों को बढ़ाता है। टमाटर भूख बढ़ाता है तथा शक्तिवर्धक है। टमाटर में लोहा दूध से दुगना होता है। एक बड़ा लाल ताज़ा टमाटर नित्य खाने से व्यक्ति अनेक रोगों से बच सकता है। जुकाम और खांसी के इलाज में टमाटर का उपयोग। तीन लौंग, जरा सी अदरक डालकर टमाटर का सूप बनाकर गर्मा गर्म नित्य तीन बार पीने से जुकाम और खांसी ठीक हो जाते हैं। चूना टमाटर में अन्य फल सब्जियों की अपेक्षा अधिक पाया जाता है। चूना हड्डियों को मजबूत बनाता है। दांतों एवं हड्डियों की कमजोरी दूर करने के लिए टमाटर का सेवन बहुत ही उपयोगी है। कफ गला और फेफड़ों में जम जाता है। घर घर की आवाज़ सांस के साथ निकलती है। टमाटर का सूप पीसी हुई काली मिर्च या लाल मिर्च डालकर बनाकर इसे गर्मा गर्म चार बार नित्य पीने से काफ़ी लाभ होता है। टमाटर का सूप कफ नाशक होता है। टमाटर का रस 100 ग्राम, गाजर का रस 100 ग्राम, पालक का रस 100 ग्राम, शहद 50 ग्राम या आवश्यकता अनुसार सभी को मिलाकर प्रातःकाल खाली पेट नित्य पीने से त्वचा के दाग धब्बे, मुहासे, झाइयाँ आदि दूर होते हैं। Okay friends, thanks for watching this video.